नमस्कार, मैं सरिता राव, आप सभी का स्वागत है SPN9news के खास प्रोग्राम सकारात्मक खबर में। रोजाना हम आपको एक ऐसी कहानी से रूबरू कराते हैं, एक ऐसे किस्से से रूबरू कराते हैं जो वाकई एक अलग हो, जो हमारी जिंदगी पर, हमारी सोच पर असर डाले। वो बिल्कुल पॉजिटिव होता है, वो एकदम सकारात्मक होता है, वो बिल्कुल आइडियोलॉजिकल होता है, उसका थॉट अलग होता है, उसका नज़रिया अलग होता है। और आज जिस हम कहानी की बात करें, वाकई एक ऐसी कहानी जिसे सुन करके आपकी आंखें नम हो जाएगी। आपको बता दें कि ये कहानी खासकर उन लोगों के लिए है जो वाकई खाने की कद्र नहीं समझते, उस अन्न की कद्र नहीं समझते जिन, जिसके लिए लोग पता नहीं क्या-क्या दिन रात मेहनत क्या करते हैं। आपको बता दें कि जिस देश की हम बात करें उस देश का नाम haiti है। वहाँ पर लोग इतने गरीब हैं, इतने गरीब हैं कि लोग कीचड़ में नमक मिला करके उसी की रोटी बनाकर खाने को मजबूर हैं। ये जो देश है उसका नाम है haiti, जहाँ पर लोग अपनी भूख को मिटाने के लिए मिट्टी की रोटी बना करके खाते हैं। आपको बता दें कि ये जो haiti देश है पूरा आइलैंड से पूरा घिरा पड़ा है। यहाँ पर खेती नाम की कोई चीज़ नहीं है। यहाँ पर एक करोड़ लोगों की आबादी है और गरीबी अपने स्तर पर इतनी है कि वहाँ पर लोगों के पास बेरोजगारी, बेरोजगारी का आलम इस कदर है कि ना वहाँ पे रोजगार है, ना वहाँ पर ज़मीन है कि लोग खेती करके अपने आप और अपने परिवार का भरण पोषण कर सकें। इस देश में लोग इतने मजबूर हैं, इतने मजबूर हैं कि लोग नमक और कीचड़ मिला करके उसे सुखा करके धूप में खुद भी खाते हैं और अपने बच्चों को भी खिलाते हैं। ये कहानी उन लोगों के लिए है, ये उदाहरण उन लोगों के लिए है जो हमारे देश में खाने की कदर नहीं समझते, खाने को उठा करके फेंक देते हैं। अक्सर आपने देखा होगा शादियों और पार्टियों में, खास करके इंडिया में, बारात घरों के बाहर जब शादी पार्टी खत्म हो जाती तो न जाने कितना खाना बाहर कूड़ेदान में फेंक दिया जाता है, कितना खाना उन प्लेटों में बिखरा हुआ रहता है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि उस खाने को इतना बर्बाद ना करें, उस खाने को बचा करके आपसे जितना खाया जाए उतना खाएं, उस खाने को बचा करके रोटी बैंक में जमा कर दें ताकि उन मजबूर लोगों को वो खाना पहुंच सके जो लोग दो वक्त की रोटी खाने के लिए तरसते हैं। जो लोग दो वक्त की रोटी के लिए तरसते हैं उनके पास खाना नहीं होता है और हम उस खाने की कदर नहीं करते, हम उस खाने को फेंक देते हैं। अगर स्वाद अच्छा लगा तो खा लेते हैं, स्वाद अच्छा नहीं लगा तो उसको बेइज्जत करके फेंक देते हैं। ज़रा उन लोगों से पूछे जो लोग मिट्टी की रोटी खाने को मजबूर हैं, जिनके बच्चे जिस उम्र में उनको दूध पीना चाहिए उस उम्र में वो मिट्टी की रोटी खा रहे हैं। आपको बता दें कि ये बहुत ही दर्दनाक कहानी है, ये बहुत ही दर्दनाक किस्सा है जो हमें सिखाता है कि इंसान को ज़िंदगी जीने के लिए आखिर किस कदर तक मजबूरियों को सहना पड़ता है, आखिर किस कदर तक इंसान को नीचे जाना पड़ता है सिर्फ अपनी सांसों को चलाने के लिए। आप देख रहे हैं कि अगर ऐसा ही अगर किसी और किसी और देश में हो तो वहाँ के लोग शायद ही शायद ही जिंदा रहें, लेकिन इन लोगों ने एक अलग मिसाल पेश की है कि अगर हमारे पास रोटी नहीं है, अन्न नहीं है तो कोई बात नहीं, हम लोग इस चीज़ से भी गुजारा करके अपनी ज़िंदगी को आगे लेके बढ़ेंगे और वे लोग वो कर भी रहे हैं। आपको बता दें कि haiti जो देश है पूरा आइलैंड से घिरा पड़ा है। यहाँ पर खेती नाम की कोई चीज़ नहीं, यहाँ पे खेती बहुत ही कम होती है, यहाँ पर बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे आबादी तो कम है लेकिन बेरोजगारी बहुत है। और यहाँ पे पाँच साल पहले ऐसा भूकंप आया था जिससे तीस लाख लोग इस भूकंप की चपेट में आके खत्म हो गए थे और इस भूकंप से ये शहर और भी बर्बाद हो गया और इतनी बर्बादी इस कदर हो गई कि ये शहर जितना थोड़ा सा जो आगे बढ़ा था उससे कम से कम दसों गुना ये पीछे चला गया, जिससे इस देश की हालात और दिन ब दिन खराब होती जा रही है। आपको बता दें कि haiti नाम का ये जो वीडियो है, आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो ये आपको ये देश मिल जाएगा। वहाँ पे लोगों की जो मजबूरी है वो भी दिखेगी कि आखिर कैसे लोग रोटियों को बनाते हैं, कैसे लोग उस रोटी को धूप में सुखा के खाते हैं। इस वीडियो को वीरेंद्र सहवाग ने भी सोशल मीडिया पर शेयर किया था और उन्होंने मैसेज किया था कि उन सभी लोगों से गुजारिश है जो लोग खाने को बर्बाद करते हैं, कृपया करके इस खाने को बर्बाद ना करके उन लोगों को दें जो लोग दो वक्त की रोटी के लिए तरसा करते हैं। ये बहुत बड़ी सीख है हमारे लिए कि हम लोग जिस खाने की कद्र नहीं करते हमें उसकी कद्र करना चाहिए, क्योंकि नसीब वालों को दो वक्त की रोटी मिलती है और जिनको मिलती है वो कद्र नहीं करते, जिनको नहीं मिलती है वो न जाने किस किस तरीके से अपना पेट भरने के लिए क्या क्या मजबूरियों को सह करके अपना पेट भरते हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये लोग मिट्टी में नमक मिला करके उसे धूप में सुखा करके बच्चे बच्चे इसे खा करके अपनी ज़िंदगी को जी रहे हैं। तो आपसे हम यही आपसे बता दें कि गुजारिश आपसे और हमसे यही है कि सभी लोगों ये कहें कि कोई भी खाना बर्बाद ना करे, क्योंकि खाना बर्बाद करने से हम तो बर्बाद कर देते हैं, लेकिन उन लोगों से पूछे जिनके पास वो खाना नहीं है। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए SPN9news।